नमस्कार दोस्तों रोजना राश्य फल दखने के लिए चैनल को शब्सक्राइब कर लें शाथे बैल आइकन को प्रेश कर दें ताकि दोस्तों आपकी राश्य से जुड़ी सभी जानकारियां शब्से पहले आप तक पहुंश चके और आप उन्हें देखकर अपने जीवन के उत्ता मुश्रुकों का लाब ले शुकें तो आए दोस्तों से के शाथ आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6 अक्टूबर 2020 के आपके राश्य फल के बारे में शब्से पहले दोस्तों जिनकाब यश्मे बच्टरे है या फिर एनिवर्सरी है आप शब्से को मरतरब से डेर शारी शूप कामना है तो आए दोस्तों से के शाथ बात करते हैं यश्मे गरों के इस ददिक एची होंगी क्या क्या योग बनेंगे और इन्हें शबी का यह बहुत यह ची बिचार दे गए हैं जिन्हें आप ज़रू देखिएगा आपको काफी अचलेगा तो आए दोस्तों बात करते हैं दोस्तों बद्वार का दिन रहेगा किर्श्म बच के महुशाती ती रहेगी और हस्त नाम का इस दिन अच्छा तर प्रारम हो जाएंगे यह दिन योग की बात करें तो ब्रह्म नाम का शुबयोग शुबा की आठ भचकर 32 मेर्ट रहेगा उचको प्रांती इंद्र नाम का शुबयोग प्रारम हो जाएंगे दोस्तों रहू कल कि शुब और महत्मुन कारें को बिलकुल ना करें तो दोस्तों यह च्छ मेरेगा दो दोबार के एक बचकर 32 मेर्ट तक वह दोस्तों चनर माई दिन कन्यराशी पर शंचार करेंगे दोस्तों यदि आप यह समझते हैं कि पीट पेचे किसी की बुराई करने से लोग तुम्हें भला मान लेंगे तो इसका मतलब है कि तुम्हें लोगों का मिजाज समझ नहीं आय होते जैसे नजराते हैं अक्षर लोग जूटी परसंसा के मोह जाल में फसकर खुद को बदबातों कर लेते हैं पर आलोचना सुनकर खुद को शमालना भूल जाते हैं कोई कहे यह मेरा है कोई कहता है जो तेरा है वो मेरा है लेकिन हकिकत में नो कुछ तेरा है नो कुछ मेर यह दुनिया एक रहन बशेरा है दोस्तों नो कर फिक्र की जमाना क्या सोचेगा जमाने को अपने ही फिक्र से फुर्चत नहीं है लोग याद नहीं रखते कि आपने क्या कहा पर लोग याद रखते हैं कि आपने उन्हें केसा नुभव कराया तो चलिए इसी की साथ बात करते हैं आज की राश्यवल की देनी राश्यवल को करने में वहितित करें इससे आप अपने आपको दोवारा फ्रेश मैसुल करेंगे तथा अपनी दिंचरिया शमंदी कारियों में पूरी उर्जा के साथ ध्यान भी लगा पाएंगे दोस्तों विद्यार्तियों को किसी परवाई के वज़श्य किसी कानूनी पजड़े में भी आप सकते हैं दोस्तों कोई भी बड़ा निविश्च करने शुप पहले उससे समधित पूरी जनकारी आप अवशासिर कर लें इसको प्राहत दोस्तों यह श्मय आपके लिए समय होंगे दोस्तों जितनी चलांकी से पर नकार्तमक तरीके से हो रहा है दोस्तों जो की आप अभी नहीं समझ पा रहे हैं लेकिन दोस्तों नीजी भ्यूश में कोई बड़ा नुक्सान इंसे आपका हो सकता है इसकी दोस्तों यह जो समय है किसी के साथ भी वैवार करते समय सच का साथ देकर काम करें यह आपके बैतर होंगे इसको प्रांद दोस्तों पिछले कुछ समय से आपने अंत्रिक उर्जा को समझने के लिए जो भी प्रयास कही है उनके वज़र से आपके वहवार में बहुत ही शकार्तमक परिवर्तन भी आएगा दोस्तों दूसरों की दुख दर्द और तकलीफ में उनकी शा प्रतगित रखना ही बैतर रहेगा दोस्तों यसमी फिजुल खर्शी पर नियंतर रखें यह आपके लिए बैतर होंगे इसको प्रांद दोस्तों यह में आपके लिए आपके आश्पास की उज्जा को बदलने की सक्त आफशकता होंगी जिसके लिए घर को साप करते रहें और दोस्तों जिन चीज़ों का इस्तिमाल आप काफी दिनों से नहीं किये हैं यसी चीज़ों का आप दान करते ही आपके लिए बैतर होंगे दोस्तों यह शमी विचारों में कलरेटी नहीं आएंगी इसलिए एक वक्त पर एकी काम को पूरा ध्यान देने की आपशकता इसको बाहनदोस्तों यह समाएं आपके लिए जाम होगी दोस्तों घर में नयदीक रिस्तेदारों का अगमन होगा तथा आपसे बिचारों का आधान परदान पर घर के वातारन को खुष्लेमा बना कर नखेगा दोस्तों किसी विशेस मुद्दे पर भी विचार बहों भो ह हो सकता है योगायों को किसी वरिश्वक्ति के सानित्य में अपने समस्या का हल मिल सकता है इसको प्रहांस में बच्चों पर कठोर नेतरा नोर रखकर नमर वायवार करें इसे वह आसानी चीए अपनी समस्याओं को आपके शाथ सेयर कर पाएंगे दोस्तों आपकी एगोवा फिर गुस्ते की वज़शे महल थोड़ा अस्तिवयतियस में खुश रखता है इस बात का भी आप ध्यान अवश्य रखें इसको प्राहन दोस्तों यह शमय आपके लिए जोसे मोंगे आपको बता दें कि दोस्तों किसी एक विषय के बारे में आपको अधिक चिंदा यश्मिर रह सकती है उसे विषय के बारे में मारदर्शन नो मिल पाना या फिर आपके शमस्या का हल नो मिल पाने के उज़र्शे आपकी चिंदा इसमें बढ़ रही है दोस्तों हम निजित चीज के पीछे जितना भागते हैं उत किया अब और कोई कोटके शमन्दी मसला चल रहा है तो दोसों यश्मिर फिषयक वेक्ति दोरा आपको कोई अप्लब्दी भी हाशिल होने वाली है कि स्थ offen पर रोक लगाए अपनी टावर्शन को किसी साथ सेर ना करें और आता आपको ही हनी का शमन करना पड़ेगा दोस्तों यह वावर घुमने फिरने में अपना शमय वहितित करके अपना ही नुक्सान कर बेठेंगे तो दोस्तों इन से साधन है और अपने केरियर वापर पढ़ाई पर फोकस करें यह आपके लिए बैतर होंगे इसको बराण दोस्तों यह शमय आपके लिए जमयोंगे आपके दिंचरा के लिए जमयोंगे दोस्तों आपका ध्यान परिवार पर अधिक बढ़ेगा परिवार की लोगों के शमस्याओं को दूर करने के प्रत्न आपके दोवरा की जा सकते हैं दोस्तों पेशे समधित कारियों को साव्धानि प्रूवर करें किसी बाहरी व्यक्ति के बातों एकुए आ अप के श्पनोव को क्योंको दोस्तों ये श्रों में किसी परकार की गडबड़ी होने की अश्व्कार बन रही है इसको प्रांथे के लिजिशंगे आपके वयवसाय के लिए जोसे महोंगे दोस्तों यश में कारिशित में किसी करमचारी की लपरवाहिशे कोई बड़ा नुक्षा होने की असंका बन रही है इसलिए दोस्तों बहतर होगा कि अधिक्तम निरले आप स्वेंगी लें अपने देख रेग में ही ओडर तयार करवाएं ये आपके लिए बैतर होगे नुक्री पेशावेक्तियों की जो है ओपिश के मित्रों की साथ गेट टूगिदर रखने की योजना भी बनेगी इसको प्राद दोस्तों ये आपके केरिर के लिए जुसे महोंगी दोस्तों ये पिछले को समय से जो भी धंशमनी दिक्रतों का आपको समना करना पड़ रहा था दोस्तों प्रोटर्षन के कारीर के रुके हुए थे ये उनमें पुना अगधी आएंगी आर्थिक इस्तिति यश्मे सुद्री रहेंगे दोस्तों लोकरी पहसे व्यक्तियों को भी अपनी ओपिशियल कारियों के प्रती जाला ध्यान देने की यश्मे अवशकता होंगी इसको प्राहत दोस्तों यश्में आपकी केरे के लिए समयोंगी आपके और शाहे के लिज़ समय होगे दोस्तों पार्टनर्शिक शमंदी किसी भी कारे में पार्टिस्टा बना कर रखना अतिया आउश होगा दोस्तों थोड़ी से गलब फ्यमी शमंदों को खराब कर सकती है इसको प्राहन दोस्तों ये शमंदर आपकी लव लाइफ के लिज़ समय होगे पति पत्री के आपके शमंद ये शमंदर में महदूर रहेंगे प्रेम शमंदों में भी और अधिक नहीं देक या बढ़ेंगी इसको प्राहन दोस्तों ये शमंदर आपके पारिवरिक जीवन के लिज़ समय होगे आपके लव लाइफ के लिज़ समयंगे दोस्तों पारिवरिक वातावल ये शमंदर आपके शिकषिuk靈 के मण में परशन data रहेँगी इसको प्राहन दोस्तों ये शमंदर आपके शौत को महाट करें तो दोस्तों स्वास के उत्तम रहेएगा प्रतु घर के किसी वरिष्ट वक्ति की स्वात को लेकर चिंता रहे सकती है दोस्तों याश में लपवाई ना बढ़ते और उची समय बर इलाज करवाएं इसको प्राहत दोस्तों याश में आपके स्वात के लिज़ों समय होंगे इसको प्राहत दोस्तों याश में आपके स्वात के लिज़ों समय होंगे इसको प्राहत दोस्तों याश में आपके स्वात के लिज़ों समय होंगे इसको प्राहत दोस्तों याश में आपका भागिशाली रंग रहेगा शपीद और भागिशाली अंक रहेगा नौ